हलो बच्चो कैसे हो आई हो आपसे बच्चे होंगे बच्चे आज हम करेंगे exercise 7 exercise 7 का first, second and third three sums करेंगे आज हम देखो from the sum of 3097 and 4723 subtract 1896 बच्चे from the sum of इन दोनों का sum करके पहले इन दोनों को add करके जो answer आएगा उसमें से ये less करना है देखो कैसे करेंगे add the numbers 3097 and 4723 इसको हम add करेंगे तो 3097 plus 4723 7 plus 3 10 10 की 0 यहाँ पर 1 carry 9 plus 1 10 plus 2 12 12 की 2 यहाँ पर 1 carry 7 plus 1 8 3 plus 4 7 answer क्या आगे बच्चे add करने पर 7,820 जारा answer एड करने पर आया बच्चे इन दोनों को हमने add किया है अब हमने क्या करना है जो हमारा answer आया है उसमें से हमने क्या करना है ये number less करना है subtract 1896 अब ये जो हमारा answer आया था ना इसमें से हम subtract कर देंगे 1896 कैसे करेंगे दिखो now subtract 1896 from the sum 7820 minus 1896 इसमें से less करेंगे 10 minus 6 2 से हमने carry लिया यहाँ पर 10 हो गया 10 minus 6 4 यहाँ पर कह रहे गया था 1 यहाँ 8 से carry ले लिया 11 हो गया 11 minus 2 11 minus 9 2 7 यहाँ पर carry दिया था ना यहाँ इसको यहाँ पर अब क्या रहे था 7 7 में से 8 हम less नहीं कर सकते हमने क्या किया 7 से carry 7 से carry ले लिया यहाँ 6 रह गया और यहाँ क्या हो गया 17 17 minus 8 9 6 minus 1 5 5 924 is our answer आये बच्चे समझ नेक्स हम देखते हैं subtract the sum of 4,267 and 3,339 from 9,265 यह क्या कह रहे बच्चे subtract करना है पहले हमें क्या करना है इन दोनों को add करना है 4,267, 3,339 को हमने add करना है जो answer आएगा जो answer आएगा ना इसमें से less करना है बच्चे from 9,265 इसमें से less कर देंगे वो कैसे करेंगे सम देखो sum of 4,267 and 3,339 पहले इन दोनों को add करेंगे 7 plus 9,16, 16 का 6 यहाँ पर 1 carry 6 plus 1, 7 plus 3, 10, 10 की 0 यहाँ पर 1 carry 2 plus 1, 3, 3 plus 3, 6, 4 plus 3, 7 7,606 अब क्या आगे है यह तो क्या है अच्चे sum करने पर answer आया है अब हमने क्या करना है इसमें से less करना है जो इसका answer आया है क्या करेंगे now subtract 7,606 from 9,265 9,265 से less कर देंगे 7,606 less कर देंगे 5 minus 9 नहीं कर सकते 15, यहाँ पर 6 से carry ले लेंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा 15 minus 6, 9 यहाँ पर कह रहा है गया 5, 5 minus 0, 5 आगे बच्चे 2 minus 6 नहीं कर सकते, 9 से carry ले लेंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा 12, 12 minus 6, 6 यहाँ पर कह रहा है गया 8, 8 minus 7, 1 1659 is our answer, आगे बच्चे समझ, नेक्स कुश्चिन दिखते है The school auditorium is full of 2500 people Out of these, 2218 are students 217 are parents And the remaining are teachers How many teachers are there in the auditorium यह क्या कह रहा है बच्चे जो auditorium में कितने people हैं, total 2500 उन में से 2218 तो students है And 217 are parents है Parents कितने हैं? 217, number of parents कितने हैं? 217, number of students कितने हैं? 218 और जो बाकी के रह जाएंगे, वो कितने हैं? कोन है बच्चे? उसमें से वो teachers हैं कितने numbers of teachers बताना हैं? हम क्या करेंगे? सबसे पहले क्या करेंगे? Students और parents के number को add कर देंगे जो आएगा answer उस 25 total people में से less कर देंगे देखो कैसे करेंगे? Question number third है बच्चे Total numbers of students and parents कितने हैं बच्चे? 2,218 plus 217 कितना आगया है देखो? add करने पे 8 plus 7, 15 15 का 5 यहाँ पर 1 कैरी 1 plus 1, 2 2 plus 1, 3 2 plus 2, 4 यहाँ पर क्या है बच्चे? 2 2,435 तो क्या है बच्चे? student and parents अब हम क्या करेंगे? total numbers में से less कर देंगे numbers of students and parents total number कितने हैं बच्चे? 2,500 numbers of teachers find करने हैं बच्चे हमने उस क्या करेंगे? total number से number of student and parents को less कर देंगे देखो कैसे करेंगे? 2,500 से 2,435 less करेंगे तो 10-5 5 9-3 6 4-4 0 2-2 0 आइसर क्या है बच्चे हमारा? 65 65 65 So, there are 65 teachers in auditorium आगया बच्चे समझ Yes Next questions हम कल करेंगे 4th and 5th Fair notebook में आपने ये 3 questions राइट करने हैं 1st, 2nd and 3rd Okay बच्चे हो? 1st, 2nd and 3rd